कहाँ कहाँ एंटर होता है। फिर उसके बाद में six three eight two eight B में दोस्तों ध्यान रखिएगा, वीबस दो जगह पे, मीडियाटेक जनरली दो जगह वीबस को एंटर कर रहा है, एक चार्जिंग सेक्शन में और एक पावर सेक्शन में। सो अगर हम बात करें, हमने यहाँ पर वीबस लिखा हुआ है, आप ऊपर देख सकते हैं। अब मैं वीबस को एंटर करूँगा। सो आप देखिए तो वीबस यहाँ पर एंटर हो रहा है और वीबस यहाँ पर एंटर हुआ। सो आप देखिए यहाँ पर वीबस दोस्तों ये जो एंटर हुआ है, सबसे पहले एक डिवाइडर रजिस्टर यहाँ पर लगा हुआ है।
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों एक चार्जिंग सेक्शन पे एक नया वीडियो फिर से लेकर आया हूं आप लोगों के लिए। दोस्तों वीवो में, वीवो वाई इक्यासी में एक आईसी आती है, मैं वो आपको आईसी बताना चाहता हूँ चार्जिंग की। ये जनरली मीडियाटेक के सर्किटों में आईसी खूब आती है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर। सो ये इस आईसी के बारे में आज मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। आप इसके पहले फ़ोटो खींच लीजिएगा और पसंद आए वीडियो लाइक और मेरी मेहनत के लिए एक कमेंट ज़रूर बनता है, ठीक है। और अगर आपको आना है तो कोर्स ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर इस चार्जिंग आईसी के आगे दोस्तों बी क्यू भी लिखा हो सकता है, एफ एन भी लिखा हो सकता है, अलग अलग चार्जिंग आईसी के यहाँ पर नाम है। और अगर मैं इसकी फ़ोटो दिखाऊँ आपको तो देखिए मैं इसकी फ़ोटो भी दिखाता हूँ। ये देखिए ये चार्जिंग आईसी किस तरह से दिखाई देगी। यहाँ पर मैं आपके सामने एक फ़ोटो ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए, तो इसको अगर मैं जूम करूँगा आप देख सकते हैं ये चार्जिंग आईसी यहाँ पर ही है। इसी को आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ कैसे ये काम करती है। और यहाँ पर मैं जो सर्किट एक्सप्लेन करने वाला हूँ वो वीवो अभी वाई एट्टी वन का six three five seven C R भी नहीं, अभी मैं एक पुराना वीवो, पुराना एक मीडियाटेक का सर्किट के साथ वो इसको एक्सप्लेन करूँगा, क्योंकि पुराने सेटों से चलती आ रही है। आप इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं, ये एक यूनिवर्सल आईसी है। तो मैं आज जो आपको सर्किट एक्सप्लेन कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ मीडियाटेक का सिक्स थ्री टू एट we का चार्जिंग सेक्शन। जी हाँ, आपने सही सुना है, मीडियाटेक का six three two eight V का चार्जिंग सेक्शन है। और दोस्तों ये सेक्शन बहुत इजीली बनाया जा सकता है, अगर डायग्राम नहीं भी हो तो भी बनाया जा सकता है पैडों की लाइनों के नॉलेज के साथ इस डायग्राम को, क्योंकि सिक्स थ्री टू एट we अब एक बहुत कॉमन आईसी है, पुरानी ही सेटों में आती थी, पर अभी भी ये सेट बनने आते हैं और अभी भी जो हमारे टेक्नीशियंस हैं, वो भाई हैं, वो इस पर फंसते हैं और इसको बना नहीं पाते हैं। दोस्तों किसी भी सेट को बनाने के लिए आप ये सोचेंगे कि आपके साथ एक गुरु है तो आपको बहुत एक हेल्प तो मिलेगी, पर आपको खुद को भी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि गुरु आपको एक रास्ता दिखाएगा पर आपको चलना उसमें खुद पड़ेगा। सो आपका जो भी आप ट्रेनिंग करके आते हैं कहीं से भी, सो मैं आप सभी स्टूडेंट से, सारे इंस्टीट्यूट से पढ़े हुए स्टूडेंट से ये कहूँगा तो प्लीज़ अपने सिलेबस को फॉलो कीजिए। जो गुरुओं ने आपसे कहा है कि यहाँ जाने के बाद ये लाइन आपको काम करनी है, ऐसे काम करना है, वैसे ही काम कीजिए। नाइन्टी परसेंट लोग क्या होते हैं दोस्तों, यहाँ से जाने के बाद वैसे ही हो जाते हैं जैसे वो पहले थे, मतलब वो अपने आप को वो डिसिप्लिन छोड़ देते हैं, वो काम करने का तरीका अपना ही वो चुनते हैं, अपने आप को समय नहीं देते हैं और ज़्यादातर जो समय होता है अपना वेस्ट करते हैं। और यही रीज़न है कि बैचेस के में बहुत सारे बच्चे बहुत अच्छा करते हैं, कुछ एक दो बच्चे अच्छा नहीं करते। तो मैं हमेशा ये कहूँगा कि AsiaTelecom अपने हर बच्चे पे नज़र रखता है, हम हमने हर बच्चे पे कमांड रखता है। और अगर आपको लगता है कि आप AsiaTelecom से पढ़े हैं और आपको कहीं पे भी आपको डाउट है तो आप हमारी बैकअप क्लास में आ सकते हैं। हर महीने की हमारी बैकअप क्लास लगती है, एक नौ तारीख को और एक तेईस तारीख को, जिसमें आप आके अपने पूरे डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आपके डाउट बहुत सारे हैं तो आप हर महीने तीन बार आ सकते हैं, जैसे इस महीने भी आ जाइए, अगले महीने भी आ जाइए। और दोस्तों मुझे नहीं लगता कि अपना एक दो दिन निकालना और आपके लिए आपका धंधा वेस्ट करना है, क्योंकि जितना जब सीखने को मिलता है ना तो सब कुछ छोड़ देना चाहिए, क्योंकि उससे ज़िंदगी बनती है। और जैस जितना आप यहाँ आके सीखेंगे उतना आप कॉलिंग और व्हाट्सएप पे भी नहीं सीख पाएंगे। तो ये जो ये जो फीचर्स हैं, ये जो एडवांटेज हैं, ये AsiaTelecom आपको हमेशा देगा। एक बड़ी टीम के साथ आपको बैकअप सपोर्ट हर महीने का मिलेगा। आपको यहाँ पर हमें एमडी सर को कॉल करना है, मैसेज भी मत कीजिए, सीधे कॉल कीजिए। रात सुबह ग्यारह से, जैसे हम बात करें रात के ग्यारह, अब अब जैसे कि मैं बात करूँ कि सुबेरे ग्यारह बजे से रात के ग्यारह बजे तक, आ, जैसे कि मैं बात करूँ सुबेरे ग्यारह बजे से रात के ग्यारह बजे तक कभी भी आप एमडी सर को कॉल लगाइए और अपनी बैकअप की सीट को Book कीजिए। तो चलिए अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक पुराना सेट इसलिए लिया हुआ है क्योंकि इस सेट में मीडियाटेक की six three two eight V I C use की गई है। अब मैं आपको इसका पावर दिखाना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर, ये देखिए, ये बी जे टू टू वन है, यहाँ पर मीडियाटेक का सी पी यू लगा हुआ है। और अगर यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे, ये देखिए, सो ये सी पी यू है, ये ये पावर को टिक करूँगा, सो देखिए ये पावर अभी यहाँ पर आएगा, ये देखिए ये पावर आ गया। तो पावर के अगर दोस्तों मैं यहाँ पर बात करूँ तो आप देखिएगा यहाँ पर जो यूज़ किया गया है वो यूज़ किया गया है six three two eight V. ये देखिए, तो आप सबसे पहले इस आईसी को लिख लीजिए और इस आईसी के नोट्स बनाइए। जितना अच्छा होगा आप इस आईसी के नोट्स बनाएंगे उतना आप यहाँ पे सीखेंगे। तो ये देखिए, सो यहाँ पर जो आईसी है ये है six three two eight V, ठीक है। शुरू करें तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि वी बस कहाँ कहाँ एंटर होता है। फिर उसके बाद में six three two eight V में दोस्तों ध्यान रखिएगा, वी बस दो जगह पे, मीडियाटेक जनरली दो जगह वी बस को एंटर कर रहा है, एक चार्जिंग सेक्शन में और एक पावर सेक्शन में। सो अगर हम बात करें, हमने यहाँ पर वी बस लिखा हुआ है, आप ऊपर देख सकते हैं। अब मैं वी बस को एंटर करूँगा, सो आप देखिए तो वी बस यहाँ पर एंटर हो रहा है।
और बी बस यहाँ पर एंटर हुआ। सो आप देखिए यहाँ पर बी बस दोस्तों ये जो एंटर हुआ है, सबसे पहले एक डिवाइडर रजिस्टर यहाँ पर लगा हुआ है, डिवाइडर सर्किट है, उसके थ्रू एंटर हो रहा है VCDT। जैसे कि आपने मेरा टेक्नो वाला सेक्शन या इन्फिनिक्स वाला सेक्शन देखा होगा तो वहाँ पर भी आपने देखा होगा कि मीडियाटेक में VCDT मतलब वोल्टेज चार्जिंग डिडक्शन सप्लाई जो उसकी सेंस कराने के लिए यहाँ पर जाती है। तो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो जैसे आप चार्जर लगाएंगे तो चार्जिंग में तो इन होगा ही, साथ में यहाँ से पाँच वोल्ट एक डिवाइडर सर्किट के थ्रू यहाँ पर पॉइंट फाइव वोल्टेज बन के एक सेंस लाइन के साथ इस आईसी को मिलेंगे और इस आईसी को लगेगा कि चा, आपने चार्जिंग लगाया है। इसके बाद में अगर मैं बात, अगर ये रजिस्टर दोस्तों निकल निकल जाते हैं, मिलते नहीं हैं, डायग्राम नहीं है, तब बहुत एक ईजी तरीका है इसको बनाना, और वो तरीका मैं क्लास में अपने स्टूडेंट को बताता हूँ और उसके लिए आपको क्लास आना पड़ेगा। सो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आ, मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आपके पास डायग्राम ही नहीं है फिर भी आप इसको बनाना चाहते हैं और ये रजिस्टर को पूरा पैड भी निकल गए, आपको पता ही नहीं है कहाँ है, तो भी मैं आपसे ये कुछ ही सेकंड में ये आपका सेक्शन बनवा दूंगा, ठीक है। सो अगर मैं बात करूं दोस्तों, जैसे ही बी बैट इसके अंदर एंटर करता है, सो उसके बाद में यहाँ पे आप देखिए एक बी बस एक और एंटर करेगा, तो यहाँ पर देखिए बी बस दो बार एंटर कर रहा है, यहाँ पर अलग अलग लाइनों से है वही, मतलब आ एक ही लाइन रही है, ये देखिए आ एक ही लाइन रही है यहाँ पर सीसी से, पर दो अलग अलग जगह जा रहा है। तो यहाँ पर वो एक हाई वैल्यू रजिस्टर के साथ में चार्जिंग एलडीओ पर जा रहा है। तो बेसिकली यहाँ पर इसको 2.8 वोल्टेज की सप्लाई चाहिए होती है। ये चार्जिंग एलडीओ पे अगर सप्लाई ना आए तो भी आपका फेक चार्जिंग बनेगा, और VCDT पे ना आए तो आपका चार्जिंग एरर आ जाएगा। सो आपको हमेशा चार्जिंग पर एरर दिखाई दिखाई देगा, ठीक है। तो आप इतना तो समझ गए हैं। उसके बाद में मैं यहाँ की भी बात कर लेता हूँ एक बार में, क्योंकि फिर हम चार्जिंग आईसी में चले जाते हैं, क्योंकि हालांकि ये बाद में जब आईसेंस और बैटसेंस पहले मैं बता दूंगा कहाँ से आया है। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं, अब हम यहाँ पर बी बस को और ढूंढेंगे और देखेंगे कि हमारा ये कहाँ जा रहा है दो के बाद। अब आप देखिए यहाँ पर ये हमारे को 20 बॉल का मीडियाटेक का एक BQ या फिर बात करें FNIC आ चुका है। अब इस आईसी की थोड़ी डिटेलिंग करते हैं। अब आप बात अब आप थोड़ा नोटिस कीजिएगा, मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे किनारे कर देता हूँ। ये आईसी यहाँ पे कहाँ लगी है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये 20 बॉल का आईसी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अब इस आईसी की थोड़ी इन्फॉर्मेशन लेते हैं हम, और ये आईसी किस तरह से काम कर रही है, इस आईसी को किस तरह से इन आउट मिल रहा है या क्या क्या इस आईसी के अंदर या बाहर जा रहा है। सो आप देखिए सबसे पहले बी बस यहाँ पर 5 वोल्टेज के साथ यहाँ पर एंटर कर रहा है A1 और A2 के पैड पर। सो आप आईसी निकाल कर यहाँ पे 5 वोल्ट जरूर चेक कीजिएगा, क्योंकि मैं भी अपने स्टूडेंट से कहता हूँ कि अगर आपको हमने आईसी निकालना लगाना सिखाया तो हर बोर्ड में आपको ये सारी चीज़ें ज़रूर चेक करनी है, क्योंकि अभी तक आप बाहर चेक करते हैं, अब आपको अंदर भी चेक करना है, ठीक है।
तो बीबस जैसे ही एंटर होता है दोस्तों, उसके बाद में आप देखिएगा कि पीएमआईडी मतलब पीएमआईडी मतलब एमआईडी की सप्लाई बनती है, जो कि एक ओवर प्रोटेक्शन सर्किट होता है उसी की आईसी के लिए। और यहाँ के इस कैपेसिटर में भी आपको लगभग पाँच वोल्टेज या उससे कम लगभग साढ़े चार वोल्टेज मिलने चाहिए। और ये वोल्टेज मिल गए तो इसका मतलब ये समझो कि आईसी ने इनपुट लिया हुआ है और आईसी अभी शॉर्ट नहीं है, आईसी ओके है, ठीक है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आईसी काम करने के लिए ओके है, बट आईसी ओके है, शॉर्ट नहीं है। हुँ? अब जैसे ही आईसी बीबस इसके अंदर एंटर करता है तो बेसिकली आपको प्लस के साथ माइनस चाहिए होता है, तो ग्राउंड आपको मिलता है। और जैसे ही ग्राउंड एंटर करेगा तो उसके साथ स्विचिंग होगी, स्विचिंग के साथ भी ग्राउंड चाहिए होगे। सो इस आईसी में अगर हम बात करें तो तीन ही ग्राउंड मिलते हैं, यहाँ पर पॉजिटिव ग्राउंड है जो हमारे बीबस के प्लस के लिए भी हैं और स्विचिंग के लिए भी हैं। सो जैसे ही हमें ग्राउंड मिलता, जैसे ही हमारे पास ग्राउंड मिलता है तो ये आईसी स्विचिंग करती है। स्विचिंग मतलब इस आईसी को ऑन होता है, ये आईसी ऑन होने के लिए तैयार हो जाती है। दोस्तों स्विचिंग का मतलब आउटपुट नहीं होता है, स्विचिंग का मतलब है कि आईसी अब अपने आप को ऑन कर रही है ताकि अब बाकी सारे सिग्नल को पहचान सके और अपना काम कर सके। मतलब एक समझो कि आपने एक मशीन का बटन दबा दिया, अब वो चालू हो रही है, अब उसके अंदर आप सामान डालोगे तो सामान बाहर निकलेगा, हाँ ये वाला ऑन, ठीक है। तो यहाँ स्विचिंग पर जैसे आपने चार्जर लगाया तो आपको यहाँ पर तकरीबन 3.1 से 4.2 वोल्टेज मिलना चाहिए। यहाँ पे एक चार्जिंग कॉइल लगा होता है जो कि 1 माइक्रो हेनरी का होता है। और उसके बाद में ये सप्लाई यहाँ से आप देखेंगे तो बी बैट से जुड़ी होती है और ये बी बैट आपसे अलग अलग सेक्शन में जाता है। नए फ़ोनों में यही सप्लाई बी पी एच पे जुड़ी होती है जो कि एक वी एच वाई एस की सप्लाई या एस वाई एस की सप्लाई पे जाता है। जैसे हम देखते हैं ना चार्जर लगाने से फ़ोन ऑन होना, सो बेसिकली इस लाइन से ये काम होता है। अब बात करें आप चार्जर लगाएंगे, मान लो अगर आप ये आईसी सिर्फ स्विचिंग भी कर रही है तो भी आपको बी बैट को यहाँ पर ये वोल्टेज देगी। तो अगर मैं बात करूँ तो इसका ये मतलब नहीं है, हो सकता है तब भी, भी फेक चार्जिंग बनी रहे, ठीक है। पुराने सेटों में होता था सर वोल्टेज आ रहे हैं अभी भी चार्ज नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर हम बात करते हैं कि सेट में हमारा पूरा सप्लाई किस तरह से काम करेगा, तो ये हमें देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम्म? अब दोस्तों जैसे ही स्विचिंग हो जाएगी तो सबसे पहले स्विचिंग के साथ आपको तो ये कॉइल के साथ में आपके इंस्टीट्यूट में बताया होगा कि एक बूट कैपेसिटर लगा होता है, पर क्योंकि इस सर्किट में बूस्ट कैपेसिटर नहीं होता है, एनसी होता है, तो यहाँ पर कोई भी बूट कैपेसिटर का यूज़ नहीं किया गया है, वो आठ और चार वाले वोल्टेज की, ठीक है। अब इसके बाद में बात करेंगे, क्योंकि इसको सीपीयू से जोड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो यहाँ पे कमांड लाइन दी गई है। सो एक एचडीए और एक्ससीएल की कमांड लाइन दी गई है, जिससे तो बेसिकली ये क्यों जोड़ा जाता है सीपीयू के साथ, क्योंकि सीपीयू को ये इन्फॉर्मेशन देता है कि कितना परसेंटेज क्या चार्ज होना है, क्योंकि अगर ये लाइन नहीं होगी तो ऑटो चार्जिंग पे आ जाएगा, सीपीयू उसकी परसेंटेज को डिटेक्ट नहीं कर पाएगा, उसका डाटा पढ़ नहीं पाएगा, ठीक है। और अगर मैं बात करूंगा दोस्तों यहाँ पर ये ओटीजी की लाइन के लिए लाइन होती है, अगर मैं इसको थोड़ा सा क्लीन कर देता हूँ, आप इसकी इतनी फ़ोटो खींच सकते हैं। हुँ? तो अब मैं थोड़ा सा इसको पीछे लूँगा।
अब आप थोड़ा नोटिस कीजिएगा दोस्तों, पहले इतनी लाइन को मैं समझाने समझा देना चाहता हूँ, तो नोटिस कीजिएगा। तो ये लाइन आपकी सीपीयू में जा रही है, ये लाइन भी आपकी सीपीयू में जा रही है। यहाँ पर H D A S C L one, इसका मतलब इसमें H D S C L two भी है, थ्री भी है, फोर भी है, जो अलग अलग सेक्शंस में जा रही है एक एड्रेस के रूप में, ठीक है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर एक ओ टी जी, मतलब ये वाली लाइन बेसिकली ओ टी जी के लिए यूज़ की गई है, पर आप देखिए इस लाइन को यहाँ को एन सी किया गया है और इस लाइन के साथ एक रजिस्टर ओपन है, एक रजिस्टर जोड़ के एक वोल्ट एक वोल्टेज रेफरेंस की लाइन के साथ यहाँ पर जोड़ा गया है। बेसिकली आप देखिए वोल्टेज रेफरेंस की लाइन जिसको सी आउट के साथ में जोड़ दिया गया है, मतलब आप देखें सो सी फोर मतलब जो आउटपुट की लाइन है उस लाइन के साथ इस ओ टी जी को जोड़ा गया है। ये ओ टी जी मतलब दोस्तों जब भी, भी आप ओ टी जी यूज़ करें तो ये सप्लाइयाँ यूज़ होती हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूँ इसके अलावा सप्लाई होती है तो दोस्तों यहाँ पर एक सीडी है जो कि चार्जिंग डिटेक्शन की सप्लाई होती है। चार्जिंग डिटेक्शन एक तरह से चार्जिंग इनेबल समझिए। तो ये सप्लाई अगर आप देखिए तो बैक सेंस में इस सप्लाई को यहाँ पर एनसी किया गया है, पर ये सप्लाई एक जीरो ओम्स के रजिस्टर के साथ चार्जिंग इनेबल सिग्नल पर जाती है। अब ये सिग्नल कहाँ जाते हैं तो ये भी हमारे को पता करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर हम इसको टिक करेंगे तो आप देखेंगे कि ये सिग्नल आपके सीपीयू में जाते हैं। अगर ये लाइन भी आपकी ओपन हो गई तो आपको फेक चार्जिंग आ जाएगी, क्योंकि सीपीयू को ये चार्जिंग इनेबल नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सीपीयू भी यहाँ पर रिवॉल्व करना पड़ेगा इस सिग्नल के लिए। अगर ये, हाँ, ये कैसे चेक करेंगे आप, तो ये बहुत आसान है चेक करना। तो इसके लिए चेक करने के लिए मैंने जैसे बताया क्लासेस आ जाओ कि एक बार इसको चेक करने के लिए सीपीयू निकालने की ज़रूरत नहीं है कि सीपीयू ओके है कि नहीं ओके है, ये मैं आपको क्लास में बता दूंगा। अब इसके बाद बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर, तो अब सिर्फ एक लाइन बची है, सी एस इन और सी एस आउट। तो C S in C S out मतलब ये आपके आउटपुट की लाइन है, पर इस लाइन को दोस्तों एक रजिस्टर के साथ जोड़ा गया है, जहाँ पे एक हम बोल सकते हैं कोड रजिस्टर लगाया जाता है, जो जिसमें जीरो जी आर टू टू या जीरो वन जीरो ऐसा लिखा होता है। आपने देखा होगा वाइट और ब्लैक कलर का कोड रजिस्टर होता है। सो वो कोड रजिस्टर में दोनों ओर पे जी आर आता है और वोल्ट चार्जर लगाने में वोल्टेज की बात करें तो फोर पॉइंट टू बनता है, जिसमें इस इस लाइन को दो लाइनों से जोड़ा गया है, एक I sense की लाइन, एक बैट सेंस। I sense मतलब आपका जब आप चार्जर लगाते हैं तो ये एम्पीयर को सेंस करेगा। अगर ये लाइन आपकी ओपन रही तो फेक चार्जिंग बनाएगी, और बैट सेंस मतलब आपकी बैटरी को सेंस करेगा। अगर ये लाइन ओपन रही तो आपकी बैटरी को बैटरी ओपन रहेगी, ठीक है। अगर आप बात करेंगे ये लाइन कहाँ जा रही है तो देखिए वापस घूम के हम पहली ही बार में आ गए जहाँ पे हम देखा था कि हमने सबसे पहले जहाँ से शुरू किया था। आ, फिर से बता देता हूँ, ये एम टी का six three two eight V circuit है, जिसके अंदर सबसे पहले बी बस आपके दो जगह पे एंटर कर रही है, एक इधर एक इधर। ये बनना बहुत ज़रूरी है पॉइंट फाइव के साथ, और ये बनना बहुत ज़रूरी है टू पॉइंट एट के साथ। वैसे ही बैट सेंस यहाँ से कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी है, और I sense यहाँ। आप इन कैपेसिटर पे भी चेक कर सकते हैं, बट इन कैपेसिटर पे चेक करने से भी कुछ नहीं होगा, आईसी के अंदर भी चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो इस तरीके से फिर बाद में ये बी बैट सेंस करने के लिए सेंस लाइन है। अगर ये लाइन भी ओपन रही तो आपका बी बैट सेंस नहीं होगा, बैटरी आपकी कनेक्टेड नहीं हो गई और डिस्कनेक्ट दिखाएगा, बैटरी से फ़ोन कभी चालू नहीं होगा। और ये बैट ऑन की लाइन है दोस्तों। बैट ऑन मतलब थर्मल की लाइन होती है, जिससे आप टेम्परेचर अपना कंट्रोल करते हैं। जैसे आपने बैट ऑन देखा, आईडी की लाइन होती है ना, वैसे ये ऑन की लाइन है। सो, और यहाँ पर आप देखेंगे फ्यूल गेज। और भी अगर मैं इस आईसी को एक्सप्लेन कर देता हूँ, अगर मैं और इस आईसी को एक्सप्लेन कर देता हूँ, सो देखिए दोस्तों, यहाँ पर charging in D D M D P की लाइन दी हुई है जो कि आपकी सीसी से आएगी। और यहाँ पर फ्यूल गे, फ्यूल गेज है C S P C S N, मतलब charging sense positive negative. So ये लाइन भी आपकी कनेक्ट होना ज़रूरी है, ये आपके ग्राउंड के साथ कनेक्ट होती है। और बेसिकली ये लाइन पर बीप आना चाहिए, अगर नहीं आया तो बैटरी का आपका सेंस पॉइंट काम नहीं करेगा और बैटरी आपकी लो बैटरी दिखाएगी, मतलब लो बैटरी को लगेगा कि वो लगी ही नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पर ये आई सिंक की लाइन है और यहाँ पर हम इस ये लाइन हमारे चार्जिंग के लिए, सो सो यहाँ पर इस तरह से C S, C S P और सी एस एन यहाँ पर वर्क करते हैं। सो दोस्तों कैसा लगा ये चार्जिंग का पॉइंट मुझे बताएगा ज़रूर। मीडियाटेक 6328V को मैंने एक्सप्लेन किया यहाँ पर, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनिंग पसंद आया, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको पढ़ने आना है तो हमारे इंस्टीट्यूट ज्वाइन कीजिएगा। जैसे कि मैंने बताया कि भरोसा ही हमारा सबसे बड़ा मेन यूएसपी है, और यूएसपी जो हम आपको देंगे एक कॉन्फिडेंस है, सिक्योरिटी लाइफ टाइम की।
से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा। क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये।
जी।
तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।